मंडाओं में चाय बनाने के दोरान लकीज सलेंडर में आग लगने से हुआ बड़ा हादसा छे लोग हुए गायल गायलों को जुनजनु के बिडिके अस्पताल में करवाया गया भरती खबर जुनजनु जिले के मंडाओं कस्वे से हैं मंडाओं कस्वे में एक मकान में सुबह चाय बनाने के दोरान पास रखे लकीज सलेंडर में आग लगने से अड़कम्प मच गया हादसे में छे लोग गंबी रूप से गायलों गए जिन में दो मैलाएं एं चार पुरूस है सभी गायलों को जुनजनु के बेडी के अस्पताल में बरती करवाया गया है जहां सभी का इलाद जारी है पुलीस के अनुसार मंडावा के लीलगरों के मोले में आज सुबह एक गर में रसीदा बानों चाय बना रही थी इस दोरान पास में रखे लकीज सलेंडर ने आग पकड़ ली आग लगने के बाद अफ्रात अप्री में जो भी वेक्ति आग बुजाने के लिए पहुंचा वाया आग से जुलसता चला गया एक एक कर छे लोग आग से जुलस गए गायलों के परीजन जावेद ने बताया कि चाय बनाने के दोरान पास ही रखे लखी के खोल रहे भी तो खोलते उस दूसरी ओपे आग लगी उसका उस्लेंडर के ल norm लगए लिकवाडी थी फिर वह फूरा स्लेंडर वह उसमें से आग निकल गया पिर जो के पास बचाने गया था χू वह बर अज़या हैं और फिर मेरा चाचा में हेख़ा वह बिछलकर आ रहे इतने में चार पांच लोग है वो जल गए